हलो दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना साइंटेक वीजियो नोटीव बिंदी चैनल मैं हूं संजे स्वागत करता हूं आप सभी का दोस्तों आज किस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं शाओमी यानि एमाई के लेपटप्स के बारे में दोस्तों ये एक पहचाना है आप लोगों के एक्चुल नीड को पहचाना है और आज के डेट में क्या कनफीगरेशन की जरूरत है उन सभी कनफीगरेशन को ध्यान में रखते हुए उन जरूरत को ध्यान में रखते हुए और प्राइसेस को ध्यान में रखते हुए सबसे बड़ी बात ये ह जो models इन लोगों ने निकाला है वो सब अपने आप में बहुत ही best laptop है और start करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि यह कोई sponsored वीडियो नहीं है मेरे channel पर अभी तक कोई भी sponsored वीडियो नहीं है हमें ना तो किसी company ने और ना ही MI ने कोई payment दिया है कोई पैसा दिया है सब बोलने के लिए ऐसा कुछ भी ने अभी तक जो भी हमारे channel पर वीडियो है जो actual जो सही लगता है वो मैं बोलता हूँ और आप लोगों की क्या requirement होती है आज की rate के हिसाब से आज के समय के हिसाब से मैं 100% मेरा दावा है कि आपको लगेगा कि बहुत ही best laptop है ये तो इसे के बारे में हम लोग proper तरीके से समझेंगे तो इसे proper समझने के लिए आप इस वीडियो को लाश्टक देखते रहिए और computer hardware software technology related videos को देखने के लिए आप इस channel को subscribe कीजिए और अगर ये वीडियो फेस्बुक है वो i5 से start किये हुए है और इसके अंदर जो आपको मिल जाएगा जो screen size साढ़े 12 इंच भी मिल जाएगा साढ़े 13 इंच भी मिल जाएगा बट इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ लेकर के आया हूँ 15 इंच का साढ़े 15 इंच या जिसको 15.6 आप बोल सकते हैं वो सारे के सा अफ्रेक्ट बैठता है 15.6 इंच तो उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे तो जैसे आप यह स्टार्टिंग का जो लेप्टॉप आप देख पा रहे हैं यहां पर एक्चली इन लोगों ने i5 से start किया है नीचे की कोई भी वर्जन बनाया नहीं है i5 से start किया है तो i5 का जो यह model है जिसका price आप देख पा रहे हैं 46,735 रुपए यानि कि इस price range के अंदर आप इसका configuration पर बिसेश ध्यान देंगे कि इसके अंदर आपको क्या-क्या मिल रहा है आप देख पाएंगे यहां पर 15.6 इंच इंटेल i5 82 U का प्रोसेसर मिल रहा है और सबसे बड़ी mx110 का जो है आपको graphic 2GB मिल रहा है और 4GB DDR4 का RAM मिल रहा है 128GB का SSD मिल रहा है और उसके साथ में 1TB का HDD मिल रहा है यानि कि 128GB के अंदर SSD के अंदर आप अपना operating system install करेंगे आप अपने जितने भी आपके software वगएरे हैं वह सारे के सारे install करेंगे जैसे कि आपका boot भी फॉस्ट होगा आपकी working fast होगी बहुत थी fast ये computer रहने बाला है और graphics होने के वज़े से चुकि Nvidia का जीफोर्स ग्रैफिक है आप इसके अंदर YouTube की किसी भी प्रकार कि आप वीडियो को जना edit कर पाएंगे बिल्कुल बहतर तरीके से edit कर पाएंगे साथ में अगर नॉर्मल गेम होगार भी खेलना चाहते हैं तो वो भी आप इसके अंदर कर सकते हैं इसके बागी के configurations के लिए हम चलते हैं इस सबीका link मैंने description में डाला हुआ है आपको कहीं पर भी भटकने की जरूरत नहीं है आप direct link पर जाएं और सारे configuration देखना है तो आप देखें और जिनको buy करना है आप direct व बहुत ही प्यारा model भी है इस तरीके से और हम नीचे चलते हैं देखते हैं बाकिया और किस क्या-क्या configurations इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है जो बिल्कुल proper तरीके से देख पा रहे हैं इस तरीके का look है काफी बहतरीन look है और इसके नीचे चलते हैं काफी slim में भी य चैनल के आसकता है थोड़ा सा ग्रैफिक के वज़े से थोड़ा सा जो इसका बेस है नीचे से थोड़ा सा मोटाई मिल सकता है रीजिन उसका यह कि इसके अंदर आप देख सकते हैं इसके अंदर dual fan लगा हुआ है एक ग्रैफिक के लिभी CPU है और NVIDIA के जो ग्रैफिक कार्ड इसके अंदर लगा हुआ है ग्रैफिक्स उसके लिए अलग CPU है उसके लिए भी फैन है और आपके में CPU के लिए भी फैन है तो इस तरीके से dual fan इसके अंदर लगा हुआ है और उसके नीचे चले जाएंगे तो सारी आप यहां पर देख सकते हैं गिगवाइट नेटवर्क प मिल जाता है दूसरी तरब जो है 2.0 USB port मिल जाता है पावर का इंटरफेस यहां पर मिल जाता है और उसके बाद 3 in 1 जो है काड रीडर मिल जाता है इस तरीके से जो है इसका configuration भी आप देख सकते हैं काफी best configuration है उसके नीचे आएंगे तो यहां पर एक एक चीज आप देख सक है 2GB DDR5 का जो है इसके अंदर RAM है जो इसके अंदर जो ग्रैफिक कार्ट के अंदर जो लगा हुआ है इस तरीके साब देख सकते है RAM 4GB है DDR4 लगा हुआ है 128GB SSD है प्लस 1TB hard drive है इस सारा कुछ जो है आप यहां से configuration में इसके देख सकते हैं तो एक तरीके से अगर देखा जाए तो आज की जो हमारी need है जो एक YouTuber या फिर एक official work करने वाले की जो एक need होती है वो सब कुछ थोड़ा मुणा game भी खेलना चाहता है कुछ video editing वगरे भी करने चाहते हैं कुछ graphic designing वगरे भी करना चाहते हैं तो उस सब बातों को ध्यान रखते हुए बिलकुल एक तरीके से all in one laptop इसको कहा जा सकता है यह अगर आप लेते हैं तो कुछ भी आपको अलग से सोचने की जरूत नहीं है कि आप इसमें यह कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे वो कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे तो अगर यह budget एक normal 50,000 से अंदर अंदर का कोई अगर laptop आपको चाहिए तो उसके बाद जो आपको मिलेगा बाकि सारे के सारे configuration बिल्कुल सेम होगे यानि कि CPU बिल्कुल सेम होगा और graphic card भी बिल्कुल भी सेम होगा बस इसके अदर क्या बढ़ रहा है RAM बढ़ रहा है RAM 8GB है तो अगर आपको लगता है कि बहुत बड़ी बड़ी होडिंस वगर अगर आपको design करना होता है या फिर थोड़ी लंबी length की वीडियो आपको edit करना है YouTube वीडियो बनाते है comedies वगरे वीडियो या फिर थोड़ी से heavy कोई भी editors चलाना चाहते है या वीडियो एडिटर चलाना चाहते है अगर 4GB से काम नहीं चलने वाला है तो आप इसको buy कर सकते हैं य 8GB के साथ में, 2GB Graphic Card के साथ में 128GB SSD है, 1TB Hard Drive के साथ में यह आपको मिल रहा है, तो एक बहुत ही बहतरीन सीरीज यह है, जो MI ने लॉंच किया है, बहुत ही जबरदस सीरीज है, जो भी मोडल आपको पसंद आता है, आप बिरकुल बहीचेक होकर के आप उसको बाइ कर सकते हैं अगर थोड़ा से इसके उपर जाएंगे और तो उसके उपर मिलेगा यह जो Xiaomi का लेपटप 15.6 इंच, यह जो है Intel Core i7-8580U, इसके अंदर प्रोसेसर लगा हुआ है, NVIDIA Z Force का 110 Graphic Card वही है 2GB का जो उस पिछे बाले में था, और इसके साथ में 8GB RAM के साथ में 128GB SSD और 1TB Hard Drive के सा गजब का कह सकते हैं, इसको बहुत ही गजब का जो इसका configuration है आपको मिल जाता है, और यह मत्र आपको मिल रहा है 6,396 रूपे के अंदर, 128GB SSD के साथ में इसके अंदर 1TB का Hard Drive भी है, और 8GB का RAM या i7 प्रोसेसर, बिल्कु लेटेस्ट एड़ जनरेशन का प्रोसेसर इसके अ लगा हुआ है, और क्या चाहिए आपको, इसके अंदर वो सब कुछ कर सकते हैं, जिसके लिए आप एक बड़ा desktop जो है, आप जो है, बाय करने पर मजबूर हो जाते हैं, किसी भी प्रकार की editing यहां पर आने के बाद आप बिल्कुल परफेक्ट तरीके से कर पाएंगे, कोई लेगरिस था, बाडिस एक भी था, जो इसका लुक था, वो सब कुछ एक ही था, सिर्फ जो है CPU configuration, RAM configuration इंक्रीज हुआ था, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, इन तीनों laptop में कौन सा आपको सही लगता है, उस हिसाब से आप बाय कर सकते हैं, बट आगे हम चलते हैं, कि अ इन लोगों ने निकाला है, आपको कुछ भी समझने की, कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है, तो gaming laptop में अगर हम चलते हैं आगे, तो यह है gaming laptop इसका, तो यहां पर आप देख सकते हैं, 93,471 रुपे के अंदर आपको मिलता क्या है, आप यह देखिए, इसके अंदर जो मिल रहा है Core i5-8300, यानि कि एक जिनरेशन, नेक्स्ट जनरेशन, बिल्कुल लेक्टेस्ट CPUs के अंदर मिल रहा है आपको, और GTX 1050 Ti4GB का जो है आपको, इसके अंदर ग्रैफिक मिल रहा है, ध्यान देंगे, GTX 1050 जो gaming के लिए सबसे बेस्ट ग्रैफिक माना जाता है, GTX 1050 Ti4GB का ग्रैफिक है, जो कोई भी गेम चलाने के लिए बिल्कुल माहीर है, बिल्कुल परफेक्ट है, और DDR5 RAM के साथ में, 4GB DDR5 RAM के साथ में ग्रैफिक काड है, आप सोच सकते कितना पावरफुल ये लेप्टप हो सकता है, 8GB RAM है DDR4 का, और 256GB SSD यहाँ पर आपको मिल जाती है, और 1TV hard drive के साथ में, तो आपे देख सकते कितना बहतरीन configuration में ये लेप्टप आपको मिल रहा है, size इसका वही है 15.6 inch, और इसके अंदर आपको मिलेगा, और क्या-क्या configuration में देख सकते है, इस price के अंदर बाक्यों में अगर जाएगे इतना configuration में तो बहुत ही costly हो जाएगा, लेक सकते हैं, ये keyboard में light है, बिल्कुल भी जो है, mechanical keyboard की तरह keyboard है इसका, बहुत ही RDB light के साथ में, बहुत ही जबरदस्त जो है keyboard भी मिलता है आपको, इस तरीके से कोई भी gaming इसके अंदर कर सकते हैं, जो आपे देख पा रहे हैं, 8th generation का Intel Core processor है, बहुत ही जबरदस्त, बाकि सब हर details इसको अगर आपको पढ़ना है, तो description में link है, link पर आजाएं और देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, इस तरीके से पूरा का पूरा इसके अंदर configuration आपको देखने को मिल जाएगा, और इस तरीके साथ देख सकते हैं, dual fan है, दोनों CPU के लिए अलग-लग fan लगा हुआ है, और बह होती घजब का designing इसकी है, तो आपको देख सकते हैं, इस तरीके से इसकी cooling के लिए बहुत जबरदस्त बेवस्ता दी गई है, 3.0 USB मिल जाता है, आपको headphone मिल जाता है, microphone के लिए अलग-लग मिल जाता है, इसके अंदर port आपको मिल जाता है, यहां पर card reader आपको मिल जाता है, USB 3 3.0 मिल जाता है, बहुत सारे अच्छी पोर्ट्स आपको मिल जाता है, यह इसका back side है, back side में आप देख सकते हैं, यहां पर जो है, गीगवाट इथरनेट केबल मिल जाता है, केबल लगाने के लिए इंटरनेट port आपको मिल जाता है, USB 3.0 कई सारे इसके अंदर है, HDMI 2.0 मिल जाता है आपको, USB-C type एक port भी आपको यहां पर मिल जा रहा है, यह इसका back side है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी जबरदस्त एक desktop आप जो है, एक buy कर रहे हैं, गेमिंग desktop एक बड़े desktop buy कर रहे हैं, अगर आप इसको buy करते हैं, तो इतना जबरदस्त इसका configuration है, इस तरीक से आप देख सकते हैं, तो यह तो था, गेमिंग laptop के अंदर जो है पहला laptop, इसके बाद अगला जो laptop है, उसके बारे में भी हम लोग देख लेते हैं, इससे अगला जो है, वो यह है, और यह आपको पड़ेगा 1,661 रुपे में, इसमें आपको क्या मिल रहा है, कि i7, यह i7 configuration में मिलेगा आपको, 8750S और इसके अंदर भी जो ग्रैफिक मिलेगा, वो GTX 1050 Ti 4GB DDR5 वाला ही मिल रहा है, यानि कि बिल्कुल हाइंड गेमिंग के लिए इसके अंदर साथ कुछ configuration है, 8GB RAM है, और DDR4 वाला 256GB SSD के साथ में, 1TB हार्ड डराइब के साथ मिलेगा आपको, तो यान पर आने के बाद, आपका प्रोसेसर चेंज हो गया है, वो i5 में था, और ये i7 का 8750H प्रोसेसर लग गया है, बाकी और डिटेल्स configuration में चाहिए आपका कौन सा प्रोसेसर है, तो उसके लिए आप लिंक पर जाएं, जो description में मैंने दे रखा है, और completely एक एक जो है, आप इसक इसके अंदर हजार ही मान सकते हैं आप इसको, और ये जो है इसके अंदर i7, 8750H का ही, यानि कि बिल्कुल वही प्रोसेसर है, इसके अंदर थोड़ा सा ग्रैफिक और है भी हो जा रहा है, यानि GTX 1060 वाला 6GB, DDR5 वाला ग्रैफिक इसके अंदर लगा हुआ है, यानि कि ये जो है और भी हाई-end गेमिंग के लिए बिल्कुल भी कमपेटेबल है, और इसके अंदर सबसे बड़ी बात है कि 16GB कर रहे हैं इसके साथ में मिल रहा है आपको, तो कितना पावरफुल ये जो है, आपको मिल रहा है लेपटप, और इसके साथ में 256GB SSD के साथ में 1TB hard drive मिल र सम वेराइटिस के अंदर वो सारी की सारी रेंज को पूरा किया है इन लोगोंने, तो अचली जितने भी लेपटप मैं बताया हूँ, वो सारी के सारे 15.6 इंच के स्क्रीन के अंदर है, और इनके अंदर 12.5 इंच और 13 इंच किया भी है, तो क्या आप लोग उसमें भी इंट आप लोगों के कमेंट का हमें इंतिजार रहता है, और दोस्तों वीडियो कैसा लगा, प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं, अगर इच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि यह ऐसी बहुत लोगों की रि इस स्मार्ट सोच को जा करके सब्सक्राइब कीजिए, और उसको फॉलो कीजिए, वहाँ पर जो है, हम लोग सारे न्यूटूबर से लेकर के वीडियो अप्लोट कर रहे हैं, और साथे साथ ओनलाइन अर्निंग से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो उसके उपर आने वाली ह और साथ-साथ फेस्बुक पेज को फॉलो कीजिए, आप नीचे डिस्क्रिशन में लिंक मेरे दिया हुआ है, फेस्बुक पेज को फॉलो करेंगे, वहाँ पर हमेसा अप्डेट्स रखा जाता है, अगर आप जो है ओनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं, या और क्या नया हो जालइब करता हैं, जालइब को फॉलो को फॉलो को फॉलो करो वहाँ है।